Hello students, welcome to class. आज की क्लास में हम लोग जानेंगे class 11 chapter 2 unit and measurement से अपने आखिरी एप्लीकेशन को, जिसमें हम लोग जानेंगे to convert the physical quantity from one system of unit to another system, और साथ ही साथ ये हमारे चैप्टर का आखिरी टॉपिक भी है। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अपनी इस एप्लीकेशन की लाइन से, जिसमें क्या दे रखा है, to convert the physical quantity from one system of unit to another. इसका मतलब क्या है, देखिए सबसे पहले लाइन में कर रहा है कि convert the unit. Convert the unit आप इससे पहले भी वाकिफ होंगे, इसके पहले की क्लासेस में भी आपने कभी ना कभी कन्वर्ट किया होगा यूनिट को। जैसे कि हम लोग बात कर सकते हैं, जैसे किलोग्राम को ग्राम में आपने कन्वर्ट किया होगा, मीटर को किलोमीटर में, या फिर किलोमीटर को मीटर में, इस तरीके से मिनट को सेकेंड में, आवर को मिनट में, इस तरीके के conversion इससे पहले की क्लासेस में आपने कर रखे होंगे। पर जब हम लोग इसमें आते हैं, इस एप्लीकेशन की बात करते हैं, तो इस एप्लीकेशन में क्या कहा जा रहा है कि द सिस्टम ऑफ यूनिट को कन्वर्ट करना है। अब सिस्टम ऑफ यूनिट कहने का क्या मतलब है, यानी कि एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में हमको क्या करना है, कन्वर्ट करना है यूनिट्स को। अब इसमें क्या करना है, जैसे कि आपने जान रखा है कि जैसे आपका सीजीएस यूनिट है, जैसे आपका एमकेएस यूनिट है, जैसे आपका एफपीएस यूनिट है, या फिर आपका एसआई यूनिट है। तो अब ये जो पूरे सिस्टम है, जो चार सिस्टम दे रखे हैं, अब एक सिस्टम से जब दूसरे सिस्टम में जो conversion हो रहा है, अब उसके लिए हम लोग एक Example लेंगे किस तरीके से हमको ये का, काम करना है, या फिर किस तरीके से हमको ये conversion करना है जिससे हमारा आंसर निकल के आ सके। तो इसको हम लोग एक Example से देखेंगे। तो आप समझ गए होंगे कि क्या करना है हमको। इस एप्लीकेशन के कहने का क्या मतलब है, इस एप्लीकेशन का सिंपल से कहने का मतलब है कि इसके पहले जो आपने conversion की, जैसे आपने लेट सपोज आपने ग्राम का किलोग्राम का conversion किया, फिर आपने मीटर का conversion किया, फिर आपने टाइम का conversion किया, तो ये जो सारे conversion थे, ये जो सारे conversion जब एक साथ एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में जब कन्वर्ट हो रहे हैं, तो इसी को हम लोग क्या कर रहे हैं कि वन सिस्टम से, मतलब एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको कन्वर्ट कर रहे हैं। किसकी हेल्प से, Dimensional Formula की हेल्प से कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं कोई एक Example लेके करके। जैसे कि अगर हम लोग मान लेते हैं कोई Example, जैसे एनर्जी का ले लीजिए। तो एनर्जी का अगर हम लोग ले लेते हैं तो इसमें हम लोग देख सकते हैं कि जो एनर्जी का जो हमारा Dimensional Formula है वो क्या दे रखा है कि M L power two T minus two. अब इसमें क्या है, अब इसमें हम लोग अगर कन्वर्ट करना है तो जैसे हम लोग एस आई सिस्टम ले लेते हैं और सी जी एस ले लेते हैं, तो यहाँ से हम लोग को क्या मिलेगा, joule से Erg में हम लोग इसको कन्वर्ट करके देखते हैं कि क्या निकल के आता है कि वन joule में कितने Erg हमको मिलता है। तो इसको हम लोग देख लेते हैं। जैसे आप इसके Dimensional Formula से पहले ही वाकिफ़ होंगे, अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो मैं एक बार आपको फिर से बता दे रहा हूँ कि एनर्जी का जो हमारा Dimensional Formula है वो क्या है, M L two T minus two, ठीक है। अब जैसे इसके पहले की क्लासेस में आपने देखा है कि हम लोग क्या यूज़ करते हैं, पावर का यूज़ करते हैं, जिसको हम लोग कैसे लिखते हैं, ए बी और सी के फॉर्मेट में लिखते आए हैं। तो वहाँ पर क्या हो गया, ए का हम हमारी पावर क्या हो गई वन, जो कि इसकी दे रखी है। फिर उसके बाद बी की हमारी पावर क्या हो गई टू, और सी की क्या पावर हो गई हमारी माइनस टू, ठीक है। ये चीज़ हमको दे रखा है और इसको हम लोगों को कन्वर्ट किस में करना है, इसको हम लोग देख लेते हैं कि हमको कन्वर्ट करना है, हम लोगों को कन्वर्ट करना है joule इनटू Erg में, ठीक है। तो हमको क्या निकालना है कि एक joule में कितने Erg हमारी क्या है एनर्जी दे रखी है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग देखते हैं। अब इसके पीछे देखिए एक फार्मूला का यूज़ होता है, जिस फार्मूले को हम लोग यूज़ करेंगे और उसको हम लोग समझेंगे किस तरीके से यूज़ हो रहा है। जैसे कि आपने जाना कि हमारा कोई ना कोई Dimensional Formula रहेगा इसके पीछे, क्योंकि Dimensional Formula की हेल्प से हमको क्या करना है, इसको सॉल्व करना है। तो अगर हम लोग joule की बात कर लेते हैं तो मान लिया हमने joule क्या है हमारा एन वन है, ऐसा मान लिया। और इसका Dimensional Formula क्या हो गया एम एल टी। ये एक फॉर्मेट मैं आपको बता रहा हूँ कि इस तरीके के फॉर्मेट से आप क्या कर पाएंगे, सॉल्व कर पाएंगे एम एल टी के फॉर्मेट में। अब देखिए ये एन वन है तो इसको हम लोग क्या कर लेते हैं, एम वन, एल वन और टी वन, ठीक है, इस तरीके से रख लिए। अब इधर एन टू, अब ये किसके लिए हो गया हमारा, Erg के लिए, क्योंकि हमको जब भी कन्वर्ट करना रहेगा एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में, तो एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम के लिए हमको क्या यूज़ करना पड़ेगा, इस तरीके का फॉर्मेट, जिससे हमको क्या चीज़ें क्लियर रहें। अब हमको यहाँ क्या एम टू लिख लिए, एल टू लिख लिए और टी टू लिख लिए। ये तो क्या हो गया हमारा फॉर्मेट। अब इसमें किस तरीके से निकालना है, जैसे हमको क्या करना है, वन joule से Erg में कन्वर्ट करना है कि हमको joule का पता है और Erg का हमको निकालना है, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इसके लिए हम लोग सिंपल सा फॉर्मूला करेंगे कि N two, N two is equal to क्या हमारा हो जाएगा एन वन, एन वन हो जाएगा हमारा, फिर इसके बाद, इसके बाद M one upon M two, power इसकी आप लोग जान रहे हैं क्या रखी जाएगी ए, फिर उसके बाद हमारा हो जाएगा एल वन और एल टू, इसकी पावर क्या रखी जाएगी बी, फिर इसके बाद हमारा हो जाएगा T one upon T two, इसकी पावर क्या रखी जाएगी सी। तो इस तरीके का फॉर्मेट हमेशा रहेगा, आपको यूज़ कर सकते हैं आप इसको सॉल्व करने के लिए, क्या conversion वाला, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व करेंगे। अब इसमें हम लोग फिट करते हैं हमारे एनर्जी वाली बात को कि एनर्जी वाले को कैसे फिट करना है। तो एनर्जी वाला आप जान रहे हैं कि एम एल टी के फॉर्मेट में दे रखा है, ए बी और सी इस तरीके से है। तो अब हम लोग आ जाते हैं हमारे एनर्जी वाले पे। तो N two is equal to क्या हो जाएगा, एन वन की वैल्यू आप लोग जान रहे हैं वन है, वन से सब में एन टू हो जाएगा, तो क्या वैल्यू कुछ भी बदलने वाली नहीं है। अब इसमें हम लोग बात करते हैं एम वन की। तो जब एम वन हम लोग joule के फॉर्मेट में ले रहे हैं, नहीं एस I वाले सिस्टम में ले रहे हैं, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन के जी हो जाएगी।
ठीक है, एम टू अगर हम लोग ले रहे हैं अर्ग के सी जी एस सिस्टम में तो इसमें क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू हमारी वन ग्राम। ठीक है, ये हो गया हमारा ए। फिर दूसरे साइड हमारा क्या हो गया, इसको ए है वन है, इसको यहीं ऐसे रख लेते हैं। फिर दूसरा हमारा एल है, एल वन की प्लेस में हमारा क्या दे रखा है, joule का, तो यानी कि क्या हो गया हमारा ये वन मीटर अपॉन वन सेंटीमीटर। फिर इसके बाद ये हो गया, यहाँ पर हमारा क्या दे रखा है बी की प्लेस पे टू। ठीक, अब यहाँ पर हम लोग आते हैं टी टू वाले साइड, टी वन और टी टू वाले साइड। तो टी वन के केस में हमारा क्या दे रखा है, टाइम। तो टाइम दोनों, दोनों में क्या दे रखा है, टाइम सेकंड्स होते हैं, तो यानी कि यहाँ पे भी क्या हो जाएगा वन सेकेंड अपॉन वन सेकेंड, और वैल्यूज़ की क्या निकल के आ जाएगी माइनस टू। ठीक है, सी की वैल्यू क्या थी हमारी माइनस टू। तो इस तरीके का फॉर्मेट हो गया। अब इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, आप जान रहे हैं कि वन किलोग्राम को हम लोग लिख सकते हैं कि वन थाउजेंड ग्राम, ठीक है, अपॉन वन ग्राम। और फिर वैसे ही हम लोग वन मीटर को क्या लिख सकते हैं, hundred centimetre upon one centimetre. इस तरीके से ये क्या हो गया हमारा स्क्वायर। ठीक है, अब इसके बाद हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं कि वन सेकेंड है अपॉन वन सेकेंड, इसकी कोई भी वैल्यू अगर इसमें आप स्क्वायर भी करते हैं तो क्या आ जाएगी इसकी वैल्यू निकल के वन। तो हम लोग बात आते हैं अब यहाँ पे, जैसे ग्राम से ग्राम कैंसिल आउट हो गया, सेंटीमीटर से सेंटीमीटर कैंसिल आउट हो गया। अब हमारे पास वैल्यू क्या निकल के आती है यहाँ पर वन थाउजेंड की, और इंटू हमारा ये क्या हंड्रेड इंटू हंड्रेड, यानी कि वन टू थ्री एंड फोर, ये हो गया हमारा। अब इंटू इसकी वैल्यू क्या दे रखी है वन। अब हम लोग निकाल लेते हैं कि हमारा N two is equal to क्या निकल के आ रहा है। N two is equal to निकल के आ रहा है one two three four five six seven, यानी कि टेन की पावर सेवन। तो हमको क्या मिल गया, हमको ये मिल गया कि जो हमारा वन joule दे रखा था, वन joule में हमारा कितना हो गया टेन की पावर सेवन Erg. तो ये हमारा किससे निकल के आ गया, Dimensional Formula से। देख रहे हैं आप, पूरे Dimensional Formula की हेल्प से हमारा ये यूनिट निकल के आ गई। किसमें कन्वर्ट हुआ हमारा, एसआई सिस्टम से सीजीएस सिस्टम में। ठीक है, तो ये एक आपका example हो गया। इस example से आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से ये पूरा conversion का प्रोसेस हुआ है। अगर आप इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा हो तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई दूंगा जैसे मुझे टाइम मिलता है। हो सकता है थोड़ा बहुत देर हो सकती है, पर जैसे टाइम मिलेगा मैं आपके कमेंट का रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगा, अगर इसमें आपको कोई डाउट हो रहा होगा तो। तो अगर आप इसको नोट डाउन करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आराम से नोट डाउन कर लीजिए। फिर इसके बाद एक example को और हम लोग समझते हैं। जैसा example आपके क्वेश्चंस में आ सकता है या फिर जैसा example आपके एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। जैसे ये जो, जो नॉर्मल क्वेश्चन है, ये नॉर्मल आपके से हमेशा आते जाते रहेंगे। पर जो आगे आने वाला जो Example है वो आपसे एग्जाम्स में पूछा जा सकता है या फिर जनरली वैसे ही क्वेश्चंस आपसे conversion के फॉर्मेट में पूछे जाते हैं। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अब उस Example की ओर। तो आपके पीछे जो, जो क्वेश्चन दे रखा है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले एक छोटी सी बात मैं आपसे बताना चाहूँगा कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद, इसके बाद मैं आपको क्वेश्चन दूंगा homework के तौर पे, जिसको आप इसको तुरंत सॉल्व करिएगा वीडियो खत्म होती ही। इससे क्या होगा कि आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके के क्वेश्चन इसमें बन रहे हैं, किस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं। इससे क्या फ़ायदा होगा, जैसे आप अभी सॉल्व करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कहाँ पे आप फॉल्ट कर रहे हैं, क्योंकि चांसेस ये हो सकते हैं कि आप Dimensional Formula में फॉल्ट कर रहे हो या फिर आप इस फॉर्मूले में फॉल्ट कर रहे हैं, तो वो आप फिर से एक बार देख करके सही कर सकते हैं। और क्योंकि आप अभी सही कर लेंगे तो आपको एग्जाम में प्रॉब्लम नहीं होगी। एग्जाम में अगर प्रॉब्लम होती है तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आएगी। तो इससे अच्छा ये है कि अभी वो प्रॉब्लम आप फेस कर लीजिए और उसको सुधार करके फिर एग्जाम में आप कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, हम लोग बढ़ते हैं अपने इस क्वेश्चन में कि देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या दे रखा है, फिर इसके बाद मैं आपको वो homework भी दूंगा जिसको आपको तुरंत इसको सॉल्व करना रहेगा। तो आइए देखते हैं सबसे पहले इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन में देखिए क्या कह रखा है कि when 1 meter, 1 kg and 1 minute are taken as the fundamental units, the magnitude of the force is 36, what will be the value of this force in CGS system। यानी कि हमको ये निकालना है कि फंडामेंटल unit हम लोग मान लेते हैं कि ये दे रखी है और जिसमें जो मैग्नीट्यूड हमारा दे रखा है कि the magnitude of force is 36 unit. हमको फाइंड क्या करना है कि what will be the value of this force in CGS system. CGS system में हमको ये फाइंड करना है। अब देखिए CGS system में हमको किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, फोर्स की वैल्यू फाइंड करनी है। तो किसकी बात की जा रही है यहाँ पे, फंडामेंटल। जब फंडामेंटल की बात की जा रही है तो हमारा सबसे पहले जो फंडामेंटल सिस्टम निकल के आता है वो कौन सा है, हमारा एसआई सिस्टम। अब एसआई सिस्टम की बात हो रही थी, यानी कि कह सकते हैं हम लोग किसकी बात हो रही है, एमकेएस सिस्टम की। तो एमकेएस सिस्टम के हिसाब से जो हमारा फोर्स का Dimensional Formula क्या निकल के आएगा आप जान रहे हैं। तो उसके लिए अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो मैं आपको बता देता हूँ कि फोर्स का जो हमारा फोर्स का Dimensional Formula क्या हो जाएगा, M L T minus two. ठीक है, ये क्या हो जाएगा हमारा फोर्स का Dimensional Formula. ठीक है, इस तरीके से बात हो गई। अब हम लोग जान लेते हैं कि जब हम लोग इसके इस बेसिस पे चल रहे हैं तो हमको इसमें एक फॉर्मूला निकालना था। जब हम लोग डायमेंशनल एनालिसिस देख रहे थे किस तरीके से Dimensional Formula निकाला जा रहा है, तो उसमें हम लोग इसमें क्या रख रहे थे कि पावर रख रहे थे ए, बी और सी। जैसे एम एल टी के फॉर्मेट में ए बी सी हम लोग रख रहे थे, तो यहाँ से हमारा ए की वैल्यू क्या निकल के आती है, ए की वैल्यू हमारी 1 निकल के आती है, बी की वैल्यू भी हमारी 1 निकल के आती है और सी की वैल्यू क्या निकल के आती है हमारी माइनस टू। ये बात तो यहाँ से हमारी क्या हो गई क्लियर कि ये क्या रहने वाली हम लोगों की पावर। अब इसके बाद हम लोग आते हैं अपने इस फॉर्मूले में जिससे हम लोग इसको सॉल्व करेंगे और जो हमारा एसआई सिस्टम में दे रखा है या फिर कह सकते हैं एमके सिस्टम में दे रखा है, और हम लोग उसको चेंज करेंगे सीजीएस सिस्टम में, यानी कि सीजीएस सिस्टम में उसकी निकालेंगे वैल्यू को। तो आइए देखते हैं वो फॉर्मूला क्या है। हमारा फॉर्मूला है वो कि N one is equal to M one L one T one is equal to N two M one M two T two और सॉरी एल टू और टी टू। ठीक है, आप लोग जान रहे हैं इन सब पर क्या रहेगी, पावर रहेगी A B C A B C, इस तरीके से सब पे पावर रहने वाली है। तो अब हम लोग देख लेते हैं कि जो हमारा दे रखा है एम एल और टी वन, यानी कि इसका भी हमको वैल्यू निकालनी होगी कि ये वैल्यू हमको कैसे रखनी है, क्योंकि तभी हम लोग क्या निकाल पाएंगे, एन टू की वैल्यू निकाल पाएंगे। तो आइए देख लेते हैं कि हमको क्या क्या चीज़ें इन क्वेश्चन में दे रखी हैं, क्योंकि हमको क्या निकालना है, एन टू निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हमको क्या क्या वैल्यू दे रखी है। गिवन आपको देखिए, मैं आपको मैं बताना चाहूँगा कि जो गिवन वाला, जैसे आप हमसे पहले से जुड़े हुए हैं तो जान रहे होंगे गिवन का क्या फैक्टर रहता है, क्योंकि गिवन अगर आप लिखते हैं, जैसे जो चीज़ गिवन दे रखी है, अगर आपको क्वेश्चन नहीं भी आ रहा है कि किस तरीके से उसको सॉल्व करना है, मान लीजिए आपको फॉर्मूलाज अगर आपको नहीं भी याद हैं तो भी अगर आप गिवन जो वैल्यू दे रखी है उसको भी लिखते हैं तो भी आपके स्टेप मार्किंग में वन मार्क्स कवर हो जाते हैं। ठीक है, तो इसलिए गिवन वाला फैक्टर को लिखना ज़रूरी रहता है। तो देखिए हमको क्या दे रखा है कि एन वन हम लोग देख लेते हैं कि एन वन हमको क्या दे रखा है, थर्टी सिक्स यूनिट दे रखा है। फिर इसके बाद हम लोग देखते हैं कि एम एल एम एल और टी में हमको क्या दे रखा है। ठीक है, क्योंकि ये हमारी क्या फंडामेंटल यूनिट के तौर पे यूज़ होने वाली थी। तो एम में हमको दे रखा है कि क्या है हमारा वन के जी, फिर उसके बाद एल के फॉर्मेट में हमको दे रखा है वन मीटर, और उसके बाद टाइम में दे रखा है वन मिनट। तो ये जो वन मिनट है इसको आप लोग जान रहे हैं कि जब हम लोग किसके बात कर रहे हैं, फंडामेंटल यूनिट एम के सिस्टम, तो यहाँ पर या फिर एस आई सिस्टम, तो इसको हम लोग किस में रखेंगे, सेकंड्स में रखेंगे। सेकंड्स में रखने के लिए हमको क्या करना होगा, इसको कन्वर्ट करके सिक्सटी सेकेंड्स लिखना होगा। ठीक है, ये बात, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। अब हम लोग इन सारी वैल्यूज़ को क्या करेंगे, इसमें करेंगे पुट। तो आइए हम लोग देख लेते हैं किस तरीके से सारी वैल्यूज़ पुट होंगी। तो उसके बाद का जो फॉर्मूला बन करके आता है, जो हम लोग यूज़ कर रहे होते हैं, वो आप लोग जान रहे हैं अच्छी तरीके से, वो क्या हो जाएगा हमारा N two is equal to N one की वैल्यू यहाँ पर रखी जाएगी, या फिर मैं आप कहिए तो मैं लिख देता हूँ कि एन वन ये हो गया हमारा, और फिर इसके बाद M one upon M two, फिर ये ब्रैकेट क्लोज, फिर इसके बाद हमारा ये L one upon L two, फिर इसके बाद ये हमारा T one upon T two, इस तरीके से ये ब्रैकेट क्लोज हो गया। अब हमको एन टू की वैल्यू फाइंड करनी है, तो N two is equal to हमारा एन वन कितना दे रखा है, थर्टी सिक्स, ये रहा हमारा। एम वन की वैल्यू जो है हमारी वो कितनी दे रखी है, एम वन की वैल्यू दे रखी है वन के जी। तो हम लोग जान रहे हैं कि वन के जी दे रखी है, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं कि यहाँ पर वन के जी भी लिख लेते हैं, और फिर इसके बाद हम लोग को सी जी एस में करना है, तो सी जी एस में कितना हो जाएगा ये वन ग्राम। फिर इसके बाद हमारा एल वन, एल वन हमारा कितना दे रखा है वन मीटर, तो वन मीटर ये हो गया, और अपॉन सी जी एस में करना है तो वन सेंटीमीटर, इस तरीके से। और टाइम हमारा क्या दे रखा है टी वन, टी वन की वैल्यू हमारी क्या है कहाँ गया हमारा टी वन दे रखा है हमारा सिक्सटी सेकेंड्स, तो हम लोग यहाँ पर क्या रखेंगे sixty seconds upon T two, यानी कि यहाँ पे भी तो आप जान रहे हैं कि सी जी एस में भी सेकेंड्स ही होता है, तो वन सेकेंड। पर यहाँ पर आपने देखी कि ये बात हो गई। अब हम लोग रखते हैं इसकी पावर, जैसे कि इसके पावर आप लोग जान रहे हैं कि ए बी और सी के फॉर्मेट में रहती है। यहाँ पे मैंने आपको लिख दिया जिससे आपको याद आ जाए। आप चाहें तो लिख भी सकते हैं, पर यहाँ वाले फॉर्मेट में आपको वो पावर लिखनी होगी। तो यहाँ पे वन वन है, कोई बात नहीं, पर यहाँ पर जो पावर दे रखी है हमको लिखनी होगी माइनस टू, जैसे कि हमने यहाँ पर ये चीज़ जानी थी। सारी बात क्लियर हो रही है। कोई भी अगर डाउट होगा तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, अगर हो सके तो तुरंत रिप्लाई आपको मिल जाएगा, नहीं तो कुछ टाइम बाद आपका कमेंट सीन करके ज़रूर रिप्लाई दिया जाएगा। कमेंट को रिपीट मत करिएगा, कमेंट अगर रिपीट होता है तो स्पैम में चला जाएगा, जिससे हमको वो शो नहीं हो पाएगा, तो आपके कमेंट का रिप्लाई आपको नहीं मिल पाएगा। ठीक है, ये बातें हो गई। अब इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इसको कन्वर्ट करते हैं, क्योंकि हमको क्या करना है, इसको सॉल्व। तो हमको क्या करना होगा, N two is equal to क्या हो गया हमारा थर्टी सिक्स, और इसमें जब बात आई वन के जी की, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं कि इसको हम लोग लिख सकते हैं वन थाउजेंड अपॉन वन ग्राम। इस तरीके से इसको हम लोग क्या कर लेते हैं, ओपन कर लेते हैं, और ये क्या हो गया हमारा वन जो मीटर था इसको हमने चेंज कर लिया, क्या हो गया हमारा हंड्रेड सेंटीमीटर अपॉन वन सेंटीमीटर। फिर इसके बाद हमारा जो सिक्सटी सेकेंड्स था, अब इसको देखिए माइनस टू की वैल्यू दे रखी है, माइनस टू की वैल्यू से जब हम लोग क्या करेंगे, कन्वर्ट करेंगे, यानी कि जब इन दोनों पर लगाएंगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन सिक्सटी। ठीक है, वन अपॉन सिक्सटी का होल पावर का स्क्वायर हो जाएगा ये। ठीक है, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। अगर नहीं क्लियर होगी तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, मैं आपको बता दूंगा किस तरीके से ये चीज़ें हो रही हैं। ठीक है, तो एन टू की इक्वल टू क्या हो जाएगा हमारा thirty six into one thousand gram upon one gram. यहाँ पे ग्राम लिखना मैं भूल गया था, लिख देता हूँ फिर से। फिर इसके बाद यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा hundred centimetre upon one centimetre into, आप लोग जान रहे हैं कि वन का स्क्वायर क्या होगा, वन होगा, और सिक्सटी का स्क्वायर हमारा क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स डबल जीरो, ये हो गया। अब इसके बाद डबल जीरो से double zero cancel out, centimetre से सेंटीमीटर कैंसिल आउट, ग्राम से ग्राम कैंसिल आउट। तो अब इसके बाद हमारी वैल्यू क्या निकल के आती है कि थर्टी सिक्स से भी थर्टी सिक्स कैंसिल आउट हो गया। अब क्या वैल्यू निकल के आती है इसको हम लोग क्लियरली यहाँ पर लिख लेते हैं। तो N two is equal to हमारा क्या निकल के आ गया टेन की पावर थ्री। तो यहाँ पर हम लोग लिख ली कि N two is equal to हमारा आ गया टेन की पावर थ्री, क्या चीज़, डाइन। डाइन क्यों आया, सॉरी टेन की पावर थ्री डाइन। ठीक है, टेन की पावर थ्री डाइन। डाइन क्यों है इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं, क्योंकि हम लोग बात कर रहे हैं सी जी एस सिस्टम में, तो फोर्स की जो यूनिट होगी सी जी एस सिस्टम में वो क्या होगी हमारी डाइन। ठीक है, ये बात आपको याद रखनी होगी। और इसके बाद हम लोग फाइनल आंसर कैसे निकालेंगे, फाइनल आंसर हमारा क्या हो जाएगा कि हमको क्या निकालना है, magnitude of force of is thirty six unit. तो इसका मतलब क्या हो गया कि thirty six unit, thirty six unit is equal to ten की पावर थ्री डाइन। ये क्या रहेगा हमारा फाइनल आंसर रहेगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, ये बात हो गई। अब हम लोग आगे देख लेते हैं, ये क्वेश्चन हो गया आपका पूरा सॉल्व। अब इसके बाद अगर इसमें कोई भी डाउट होता है तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, ट्राई किया जाएगा कि जितना जल्दी हो सके आपके कमेंट का रिप्लाई आपको दे दिया जाए। अब इसमें अगर देखा जाए तो हाँ, ये बात हो सकती है, जैसे आपने मान लीजिए आपने इसको स्क्रीनशॉट लेकर के रख लिया, फिर उसके बाद अगर आप बस इसको देखते हैं तो आपको याद आएगा कि ये ए बी सी कहाँ से निकल के आ रहा है। जैसे इसके पहले भी मैंने वीडियो में आपको बताया हुआ है, पर अगर आप भूल जाते हैं तो भी मैं एक बार आपको फिर से बता रहा हूँ कि हमारा जो फॉर्मेट होता है एम एल टी के फॉर्मेट में रहता है। तो एम एल टी के जो फॉर्मेट में इसके ऊपर पावर लगी रहती है ए बी और सी। तो ये जो हमारा जो फॉर्मेट है, इस फॉर्मेट से हमारा ये जो फॉर्मूला दे रखा है उसके बेसिस पे हम लोग ए बी सी यहाँ पर लिख लेते हैं। ठीक है, ये तो हमारा क्या रहता है फॉर्मेट। जैसे कि हमारा ये जो क्वेश्चन है, मतलब ये जो हमारा फॉर्मूला है, ये क्या है, फॉर्मेट है। इस फॉर्म इस फॉर्मेट के बेसिस पे हमने क्या रखा है, अपने वैल्यूज़ को रखा है। वैसे ये भी क्या है हमारा फॉर्मेट है, इसके बेसिस पे हम लोग यहाँ से क्या निकाले हैं, वैल्यूज़ निकाले हैं। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई होगी आपको। फिर इसके बाद आप लोग चाहें तो इस पर क्या लिख सकते हैं, ए बी सी, या फिर लिख लेंगे तो ज़्यादा ही अच्छा रहेगा, आपके स्टेप मार्किंग में क्या करेगा, ये हेल्प करेगा। ठीक है, इस तरीके से हो गया आपका ए बी सी। यहाँ पर लिखना चाहें तो ए बी और यहाँ पे सी। ठीक है, ये सारी बातें हो गई। अब इसके बाद यहाँ पे भी आप लोग चाहें तो यहाँ पे लिख सकते हैं वन वन और ये माइनस टू आपका दे रखा है, तो इससे क्या होगी, स्टेप मार्किंग में आपकी काफ़ी हेल्प हो जाएगी। सारी चीज़ें अगर आप स्क्रीनशॉट लेकर के रखे हुए हैं तो भी आपको एक बार रिकॉल हो जाएगा, जैसे आपको वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि कहाँ पर क्या चीज़ें थी, ये वैल्यू कहाँ से निकल के आई या वो वैल्यू कहाँ से निकल के आई, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर रहने वाली है। इसके बाद भी अगर कोई डाउट होता है तो आप एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा या फिर एक बार फिर से वीडियो देख लीजिएगा। फिर इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कि इसमें और क्या हो सकता है। जैसे कि आपने अभी क्या जाना, इसके पहले के भी क्वेश्चन में आपने ये जाना था कि हम लोग एसआई सिस्टम से सीजीएस सिस्टम में कन्वर्ट कर रहे हैं, पर क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है कि आपका एमकेएस सिस्टम हो गया या फिर एसआई सिस्टम की बात हो गई, तो ऐसा भी बन सकता है कि सीजीएस से एसआई में हो जाए या सीजीएस से एमकेएस में हो जाए, बात एक ही है, सीजीएस से एमकेएस सिस्टम में भी क्वेश्चन बन सकता है। तो हम लोग इसी पे बात करेंगे कि जैसे मान लीजिए आपका ये वन के जी दे रखा है और ये वन ग्राम दे रखा है, तो ये क्या हो जाएगा, पलट जाएगा, इस तरीके से हो जाएगा। मतलब क्या हो सकता है, सिंपल सी बात है कि सीजीएस से आपको दूसरे में मिल सकता है, एमकेएस में मिल सकता है। तो ऐसे ही बेसिस पे ऐसे ही बेसिस पे आपका हमारा क्या दे रखा है, homework दे रखा है, जो कि आपको करना है क्वेश्चन, जिसमें हम लोग वैल्यू ले लेते हैं। मान लीजिए कि थ्री पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर सिक्स क्या है हमारे डाइन। अब जान रहे हैं कि डाइन दे रखा है, इसका मतलब किसकी बात हो रही है, सीजीएस सिस्टम की बात हो रही है। कन्वर्ट आपको किस में करना है, कन्वर्ट करना है कि कितने इसमें न्यूटन है। ये है आपका सिंपल सा क्वेश्चन। आप इस वीडियो को ख़त्म होने के बाद तुरंत इसको सॉल्व करिएगा। अगर आपसे हो जाता है सॉल्व तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप देखिएगा कि कहाँ पे आपसे मिस्टेक हो रही हो। हो सकता है कि आपसे मिस्टेक हो रही हो आपके Dimensional Formula में, तो Dimensional Formula को आप एक बार फिर से रिवाइज करिएगा, या फिर हो सकता है कि आपको इस फॉर्मेट में कहीं प्रॉब्लम आ रही हो, इसको रखने में कहीं प्रॉब्लम आ रही है, तो उसको एक बार आप देखिएगा, ठीक है। हो सकता है कि कैलकुलेशन में, तो इन तीन चीज़ों में मतलब स्टार्टिंग में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, तो एक बार उसको आप देख लीजिएगा कि वहाँ पर दिक्कत आ रही है। अगर उसके अलावा कहीं कुछ दिक्कत आ रही है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा कि ये हमारा जो क्वेश्चन है इसमें ये प्रॉब्लम आ रही है या फिर ऐसी प्रॉब्लम निकल के आ रही है, ठीक है, तो उसका रिप्लाई आपको दिया जाएगा, ठीक है। ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है, साथ ही साथ ये चैप्टर भी हमारा यहीं पर ख़त्म होता है। अब हम लोग मिलते हैं नए चैप्टर के साथ नए वीडियो में। Thank you.